फिलहाल अभी जो रिक्वायरमेंट का आपके साथ में शेयरिंग करने वाले हैं और आपको जो डिटेल्स देने वाले हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। अभी आपको पता है कि फ्लिपकार्ट अभी दो डिपार्टमेंट में हो गया है, जब आपको भी पता है, क्योंकि एक ग्रोसरी का डिपार्टमेंट है, एक वेयर हाउस लॉजिस्टिक्स डिपार्टमेंट है। तो ये जो डिपार्टमेंट है अलग होने वाला है। That mean बोलूँ तो यहाँ पे जो काम होने वाला है, यहाँ पे फ्लिपकार्ट ग्रोसरी में काम होने वाला है, इवन ग्रोसरी का वेयर हाउस है इसमें काम होने वाला है। और एक आता है आपका लॉजिस्टिक्स वेयर हाउस, जिसमें मटेरियल्स आते हैं, जैसे कि आपका जो भी ऑर्डर करते हो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हो गए और आपका गारमेंट प्रोडक्ट्स हो गए वो सब। लेकिन ग्रोसरी में सिर्फ और सिर्फ आपको रोजमर्रा की चीजें, फूडिंग की चीजें आती है, वही सब इसमें पैकिंग, स्कैनिंग, पिकिंग वगैरह होता है। तो इसी के बारे में हम आपके साथ में अपडेट करेंगे। Then कि आप लोग अभी नए हो तो जरूर से सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यहाँ पर जितने भी इंफॉर्मेशन आते हैं ऑथेंटिक होता है तभी हम आपके साथ में शेयर करते हैं। अनदर वे हमें ये नहीं मतलब ये नहीं है कि हम कुछ भी आपके साथ में शेयर कर दें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। जो एक्यूरेट इंफॉर्मेशन होता है वही मैं आपके साथ में अपडेट करता हूं। Then कि ये Flipkart grocery warehouse company है। अगर हम इसमें वर्क प्रोफाइल की बात करें तो आपको भी पता है कि वेयर हाउस का नाम लेते ही जबान पे एक ही नाम आता है कि वेयर हाउस हेल्पर। जी हाँ, फिलहाल इस कंपनी में वेयर हाउस हेल्पर का काम होने वाला है। Warehouse helper, scanner, packer, picker, just because काम तो यही होते हैं। एज ए वेल आपको बता दूं इसमें लोडिंग अनलोडिंग भी आपको करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ आपको पैकिंग पिकिंग डिपार्टमेंट में काम है तो आपको पैकिंग पिकिंग का ही काम करने है, नो, क्योंकि हम आपको शुरू से ही रिकमेंडेशन करते हैं एटलीस्ट आपका जो काम होगा वो आपको करने होंगे, बेसिकली करने होंगे। एंड इवन की बता दूं ड्यूटी नौ घंटे की शिफ्टिंग है, twenty six days working in a month है, तो नाइन आवर्स की शिफ्टिंग है, twenty six days working in a month है। क्वालिफिकेशन की बात करूं मिनिमम टेंथ पास है, below tenth pass candidate not applicable in this company. Right now minimum education is tenth pass and tenth pass compulsory criteria. आप ध्यान से समझिएगा, ये जो टेंथ पास का लिमिटेशंस है, क्राइटेरिया है, ये आपका कंप्लीटेड होना चाहिए। Then की एज लिमिटेशन की बात करूं मिनिमम एटीन है, मैक्सिमम थर्टी फाइव ईयर्स है। एज का जो बेसिक क्राइटेरिया है वो भी आपका कंप्लीट होना चाहिए, क्योंकि then की अभी बोल दूं तो कंपनी दो चीजें मैक्स टू मैक्स नीड करती है। पहला जो होता है एज लिमिटेशन, जो कि बहुत ही ज्यादा कंपलसरी होता है। दूसरा होता है आपका एजुकेशन। अगर कंपनी नीड कर रही है तो आपका एजुकेशन मस्ट इंपोर्टेंट है जो आपका कंप्लीटेड होना चाहिए। बेसिकली अगर आपका कंप्लीट नहीं होगा तो फिर आप एप्लीकेबल नहीं हो पाएंगे। एनीवेज यहाँ पे लोकेशन की बात करूं, दानकुनी kolkata लोकेशंस में अभी जॉब्स के रिक्वायरमेंट होने वाले। जो भी लोग एक्साइटमेंट है दानकुनी में काम करने के लिए, दानकुनी में ही अभी सपोज माने तो अभी हमारे पास में तीन तीन वेयर हाउस में जॉब्स आए हुए सभी का एक्सप्लेन करेंगे। इवन सभी का लोकेशन दानकुनी में ही है और दानकुनी में ही ये रिक्वायरमेंट है। एनीवेज अब बोल दे सैलरी के बारे में, तो देखिए यहाँ पे सैलरी बताया गया ten to eleven thousand rupees monthly basis and after then three months your salary will increase ten percent. तो ये सैलरी आपका इंक्रीजमेंट होगा, because ऐसा नहीं कि ये फिक्सेबल अमाउंट मैंने आपके साथ में शेयरिंग किया हो, जी नहीं। वीडियो के स्क्रीन पे आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिख रहा है, उसी कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल करने हैं। और ये जॉब्स चार्जेबल है, फ्री जॉब नहीं है, क्योंकि जितने भी वेयर हाउस और ऑफिशियली जॉब्स आते हैं वो पेड होते हैं। आपको भी पता है फैक्ट्री इंडस्ट्रीज के लिए सिर्फ और सिर्फ डिपॉजिट अमाउंट लगता है, बट आपको ware house and officially jobs के लिए Bulu Maya की तरफ से आपको चार्जेबल अमाउंट देना पड़ता है। मैं वीडियोज में ही आपके साथ में संकलन करता हूँ, शेयर करता हूँ, लेकिन ऑथेंटिक है, हंड्रेड परसेंट ज्वाइनिंग प्रोसेस है आपका कंप्लीटेड होगा। मिलते नई इन्फॉर्मेशन और नई वैकेंसीज का कोई अपडेट लेकर के, तब तक के लिए बाय।